हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आपको अपने स्मॉल किचन का टूर कराऊंगी, जो कि बहुत छोटा सा किचन है, जो कुछ ही दिनों में हम इसको थोड़ा बड़ा करने वाले हैं। फिर ये किचन जो है बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो मैंने सोचा आपको इसका टूर करा देती हूँ। ये हमने यहाँ पर फ्रिज रखा हुआ है, यहाँ पर हमने टॉयलेट और बाथरूम यहाँ पर बना हुआ है सामने ही, और यहाँ पर हमारा छोटा सा किचन है, आप देख सकते हैं। तो यह हमारा गैस चूल्हा है। पुरानी वीडियो में जो मैंने यूज़ किया है उस तरीके से हमने इसको वीडियो शूट करके रखा हुआ था। और ये हमारा किचन का कैबिनेट है, जिसमें हमने सारे सामान रखे हुए हैं इसके अंदर। और इसमें जो है कभी कभार के यूज़ होने वाला सामान है, जो कि शो पीस में काम आता है। और कुछ मसालों के डब्बे जो इसमें हमने रखे हुए हैं, नीचे हमने मसाले रखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमने टी कप रखा हुआ है, जो मुझे कभी कभी किचन में यूज़ लगता है, वीडियो बनाते वक्त ज़रूरत पड़ती है, उसमें ही कुछ सामान रखे हुए हैं। और यहाँ पर नीचे मैंने रोज़ के यूज़ वाले मसाले रखे हुए हैं, नमक, हल्दी और धनिया वगैरह जो होते हैं, चाय की पत्ती, शक्कर वगैरह, ये हमने यहाँ पर रखा हुआ है। और यहाँ पर हमने यहाँ पर टी कप और रखे हुए जो रोज़ यूज़ होते हैं। और यहाँ पर हमने एक बास्केट लगाया है जिसमें आलू और प्याज रखा हुआ है और लहसुन रखा हुआ है। तो इस तरीके से मैंने इसको ऑर्गेनाइज़ करने की कोशिश की है। और आप सभी को मेरा किचन कैसा लगा वो आप ज़रूर मुझे बताएं कमेंट करके। बहुत छोटा सा किचन है, इसको मैंने अरेंज करने की कोशिश की है, अच्छी तरीके ऑर्गेनाइज़ करने की कोशिश की है। तो ये देखिए वॉश बेसिन है, ये किचन का जो सिंक होता है वो है यहाँ पर।
और नीचे भी इसके जो कैबिनेट है इसमें भी मैंने बहुत सारे मसाले और यहाँ पर हमने जो हमारा राशन वगैरह होता है वो हमने यहाँ पर स्टोर किया हुआ है। बाकी की और भी चीज़ें इस तरीके से मैंने स्टोर किया हुआ है डोर में। और यहाँ पर हमने एक हैंगर लगाया हुआ है, इसमें बहुत सी चीज़ें जो है वो हैंग करके हम रख सकते हैं। और यहाँ पर ड्रावर है जिसमें अभी बहुत सी चीज़ें हैं जो बस ऐसे ही पड़ी हुई हैं, अभी हमने इसको ऑर्गेनाइज़ नहीं किया है। और इसके नीचे भी जो हमारे डेली यूज़ नहीं होते बर्तन वो हमने इसमें रख दिया है, जो कभी कभार यूज़ होते हैं। इसमें डेली यूज़ वाले बर्तन हैं जो एक बास्केट में करके हमने इसको नीचे रखा हुआ है कैबिनेट में। और यहाँ प्लेट वगैरह हमने इसको रखा हुआ है। और यहाँ पर चावल और आटा हमने यहाँ पर रखा हुआ है जो डेली यूज़ होता है। तो ये मेरा छोटा सा बस किचन है। तो आप ज़रूर बताएं कि आपको मेरा ये छोटा सा जो किचन है ये आप सभी को कैसा लगा, मुझे ज़रूर बताएं, क्योंकि इसके बाद जो मेरा नया किचन बनेगा तो उसका मैं वीडियो आप सभी से शेयर ज़रूर करूँगी।